आजना आ वीडियो लेक्चर मा आपनु स्वागत छे। स्टुडेंट आपडे डाइरेक्ट औने इंडाइरेक्ट स्पीच नो अभ्यास करी रहिया हता। स्टुडेंट आपडे आगरना लेक्चर नी अंदर छो यू के डाइरेक्ट औने इंडाइरेक्ट स्पीच कोने केहवाई। के डे व्यक्तियो वादचित करे छे, ए जहेम वाद करे छे, ए मज वाद तमें त्रिजा व्यक्तिने करो छो, तो ए डाइरेक्ट स्पीच छे, परन्तु ए पोतानी रीते त्रिजो व्यक्ती छे, ए पोतानी रीते रजुवाद करे छे, तो ए इंडाइरेक्ट स्पीच आपड़े शेर करता होई यह ची यह परंतु इंग्लिस लेंग्वेज नी अंदर आपड़े कई रीते आ डाइरेक्ट इंडाइरेक्ट स्पीच नो अभ्यास करवो यह आपड़े शिखी रहिया आता राइट कया कया फेरफार करवा आरवी कोने केवाई संयोजग तरीके कोमा और डबल इंवर्टेड कोमा काठी अने धेट लगाडवानू थाई आब दूज आपड़े सरशरीते सिखता हता राइट स्टुडेंट तेन नेक्स्ट आपड़े शर्वनाम ना फेरफार अने काड़ परिवर्तन आपड़े सिखी गया के प्रथम पुरूस एक वचन ना जो सर्वनाम होई तो बोलनार प्रमाने फेरफार करवो बीजा पुरूस एक वचन ना होई तो सांभरनार प्रमाने फेरफार करवो त्रीजा पुरुस 1 वचन होई के 2 वचन एमा कोईज चेंजिस नहाथी थातो परन्तु जो पुरुस 2 वचन के बीजो पुरुस 2 वचन ना सर्वनाम होई तो एमा सू फेरफार थाई डाइरेक्ट माथी इंडाइरेक्ट करती वक्ते इंडाइरेक्ट स्पीच ना वाक्यमा थोड़ा फेरफार साथे लगवानू थाई छे तो आ अपड़े सर्वनामना फेरफार जोया त्यार बाद आपड़े काड परिवर्तन जोवानू छे तो एक ओस्टक आपड़ा जोई गया के रिपोर्टिंग वर्ब जो वर्थमान काड़ भविश्य काड़ के भूत काड़ मां होई तो आपड़े केवा केवा चेंजीस करवा जोई राइट तें next today we will start our part 2 क्रियापद मां फेरफार काई रिते करवाए जोई ये अब डाइरेक्ट स्पीच मां थीं इंडाइरेक्ट स्पीच मां वाक्याने फेरव्य छिए त्यारे क्रियापद नू मुढ रूप एस के एस वाड़ू होई तो आपड़े इंडाइरेक्ट स्पीच नी अ Head प्लस भूत खुरुदन्त मुखवानु थाय, छे। stein, is के आर आपेलु होई, तो वोज on, ठाय, छे। अने वोज वर आपेलु होई, तो Head बिन थाय, छे। have, has आपेलु होई, तो Head, head आपेलु होई, तो Head pierwsे रे से, shall will आपेलु होई, तो would करवानु। केन आपेलू होईतो कुड करवानू, में होईतो माइट करवानू, मस्ट होईतो मस्ट अथवा हेड़ टू करी शकाई छे। डूल प्लस नकार होई तो डूल दीड मातर नकार मामुक्वानू थाय छे। D plus V1 आपेलू होई तो आपणे इंडायरेक्ट स्पीच नी अंदर head plus V3 करवानू थाय छे आप दा चेंजीस करवा माटे कोस्टक ड्रो करीने सरसरीते तमने आपेला छे राइट कि ज्यत्थी करीने जो आ कोस्टक तमने सरसरीते बाई हाट करीली धाहसे तो तमने डायरेक्ट माथी इंडायरेक्ट तमने एकदम इजीली थाई जाशे आपे नेक्स्ट आपेलू छे समय दर्शक अने स्थर्ड दर्शक शब्द मा फेरफार आपे डायरेक्ट स्पीच माथी इंडायरेक्ट स्पीच माँ फेरफार करवाना थाई तो केवा-केवा फिरफार करवाना था ये जो ही है तीस नू धेट, तीस नू धोज, हीर नू धेर, नाव नू धेन, तस नू शो, अगो नू बिफोर, टू नाइट नू धेट नाइट, अने टू डेनू धेट डे करवानू थाई छे स्टूडेंट, अतियर सुधी अपेला टोटली को स्टेक तमें जो सरस्रिते बाई हाट करशो, तो तमने डाइट स्पीच माथी, इंडाइरेक्ट स्पीच माँ सैंटेंस ने इजीली कन्वर्ट करी शक्षो तेन नेक्स्ट डाइरेक्ट मात्यों इंडाइरेक्ट करवा माटे यस्टरडे नुद प्रिवियस डे, टुमोरो नुद नेक्स्ट डे, कम नुद गो, नेक्स्ट वीक नुद फोलोविंग वीक, लास्ट वीक नुद प्रिवियस वीक आ रिते तमारे स्थर दर्शक औने समय दर्शक शब्दमा फेरफार करवाना थाई छे तेन विधान वाक्यामा इंडाइरेक्ट स्पीच ने कई रिते आपणे फेरविये डाइरेक्ट माथी इंडाइरेक्ट विधान वाक्याने कई रिते फेरविये ए चोईए विधान, प्रशनार्थ, तेन नेक्स्ट उदगार अने आगनार्थ आ प्रकार ना चार वाक्योंने तमारे डायरेक्ट माथी इंडायरेक्ट मा फेरवाना होई तो तमें कई रीते फेरवो ए समझी है रवी से इस मोनाटी इस इंगलीश आ वर्तमानकाड़नू वाक्या छे हवे आ वर्तमानकाड़ना वाक्या ने आपड़े जहारे डायरेक्ट माथी इंडायरेक्ट स्पिच मा फेरविये त्यारे सूचेंजीस करवाना थाई तो वर्तमानकाड़ना वाक्यामा आपड़े काड़ परिवर्तन करता नथी कारणके RV पन वर्तमान काड मांज छे, तो Ravi says that Mona teaches English, वर्तमान काड मां होई, तो ते मां डाइरेक्ट मां थी इंडाइरेक्ट करती वक्ते आपड़े फिरफार करता ना थी, एउ आपड़े आगड कोस्टक मां सिखी गया छी, ते नेक्स्ट सेकेंड आपेलू छे सेईड, पन जे डाइरेक्ट स्पीच नू डबल इंवर्टेड कोमा नी अंदर आपेलू वाक्या छे, एसन ना तन सत्य छे, तो वाक्या मां कोई ज फिरफार नहीं थाए, फोक्त ने फोक्त कोमा अने डबल इंवर्टेड कोमा निकडी जासे, अने धेट लाग से, राइट, तेने कहियुके, प्रुथवी छेई सूर्या फरते फरे छे, थर्ड सेंटेंस छे, रोहन शेईड टू किरान, यू केन नोट गो होम विधाउट गिविंग मी और पेन, रोहने किरानने कहियुके, तु मनेत, मारी पेन आपिया वगर घरे नहीं जैई शके, आंसर लखीशू, शेईड टूनू टोल्ड थाई, अपड़े एसीखी गया ची, राइट, रोहन टॉल्ड किरान, कोमा अने डबल इन्वर्टेड कोमा निकली जासे, धेट लगाड़ीशू, अने यू आपेलू छे, यू एटले बिजो पुरूस एक वचन, तो बिजो पुरूस एक वचन होई, त्यारे सांभर नार प्रमाने, तो सांभर नार कोण छे, तो किरान, एटले शी लगाड़ीशू, सी गें नोट नु थाई जासे, कूड नोट गो होम, विधावूट गिवींग मी, मी एटले प्रथम पुरूस छेने एक वचन, तो मी नुसू थाई जासे, मी एटले प्रथम पूरूस एक वचं तो प्रथम पूरूस एक वचं एटले सामभणनार प्रमान के फिरफार तो बोलनार छे ही, तो मी नूँ थाई जसे हीम, औने योर पेन नूँ थाई जसे हर पेन, राइट, बीजो पूरुस होई, तो सांभणनार प्रमाणे, प्रथम पूरुस होई, तो बोलनार प्रमाणे फिर फर करी, औने वाक्य मां काड परिवर्तन साथे फिर फर करी, संयो ज जग्धेट लगाडी अने वाक्या बनाववानू थाई छे फोर्थ छे शी शेइड टू हीम सी पची शेइड टू नू टोल्ड हीम नू हीम सैयों जग्धेट आई वुड लाइक टू शी योर न्यू बाइसीकल आई येटले बोलनार प्रमाणे तो सी वुड नू वुड लाइक नू लाइक टू शी नू टू शी योर नू बिजो पूरू सेटले हीम हीम नू बाइसीकल राइट तन फिफ्थ सेंटेंस छे केशव शेइड टू राधा आई केन मीट यू नाव केशव शेइड टू नू टोल्ड राधा नू राधा अने कोमा ने डबल इन्वर्टेड कोमा काडी अवचे लगाडी शू थेट आई एटले प्रथम पूरूस तो बोलनार प्रमाणे ही केन नू कूड मीट नू मीट यू नू यू एटले बीजो पूरूस छे तो बीजो पूरूस एटले कोस्टक याद करवानू नावनू थाई जसे धेन राधा एए याद राखवानू के इन्डाइरेक्ट स्पीच मां सैयों जोक धेट आवसेज जे आपणे आगल सीखी चुकिया चीए हवे डाइरेक्ट मां थी इन्डाइरेक्ट स्पीच नी अंदर आपणे फिरफार करिये छिए त्यारे आपणे आरवी ने फिरववाना थाई तो कई रीते फिरवीशु ये याद राखवे शेईड होई तो शेईड रेसे सेईड टू होई तो टोल्ड थसे सेईड नू सेईज जरेशे औने सेईड टू होई तो टेल्स थसे आ अपणे याद राखवू चरूरी जे अवे प्रश्नार्थ वाक्य आ अपणे जोई सादा वाक्यो विधान वाक्यों कै विधान वाक्यों नी अंदर आपणे फिरफार करवाना थाई तो आपणे कई रिते फेरफार करीशू एना उदार अरन जोया, त्यार बाद प्रशनार्थ वाक्या छे, तो प्रशनार्थ वाक्या नियं अंदर आपणे कई रिते फेरफार करीशू, ए जोईये। प्रस्नार्थ वाक्य बे रिते पुछुवा मा आवे छे, WH प्रिश्नार्थ सब्द थी औने सहाई कारक क्रिया पद थी, ए आपणे खबर अच्छे के प्रश्नार्थ वाक्य छे इबे रिते वोई, एक WH औने एक सहाई कारक क्रिया पद थी पूछेलू, रैट? हवे जहरे डाइरेक्ट स्पीच नूँ वाक्य WH प्रिश्नार्थ सब्द थी सरू थतू ओई, त्यारे संयोजक तरीके इए WH प्रिश्नार्थ सब्द ज मुखवानों आवे छे, आपणे संयोजक विधन वाक्यामा धेट लगार ता ता, और या WH शब्द ज मुखी देवानों त्यार बाद प्रिश्नार्थ वाक्याने विधन वाक्यामा फेरवी अने लगवानों थाई, छे, हवे बोलनार अने सांभणनार नी वच्चे आस्कड मुखवामां आवे छे, राइट, शेईड टू होई, सेईज होई, शेईड होई, के शेईड होई, आस्कड मुखवू ज्यार प्रश्नार्थ वाक्या, डाइरेक्ट स्पीच नू वाक्या, प्रश्नार्थ वाक्या वोई, त्यारे, डाइरेक्ट स्पीच नू प्रश्नार्थ वाक्या, जो सहाईकारक क्रिया पत्थी शरू थतु वोई, तो संयो जक्तरीके, इफ अत्वा वेधर मुखू, पड आपड़े if अथ्वा वेधर मुखू जोईए अवे प्रश्नार्थ वाक्याना अंते आपेल प्रश्नार्थ चीन हचे इ निकड़ी जशे राइट अवे एक्जाम्पल जोईए एटले आपड़े सारी रिते समझी शक्ये क्ये प्रश्नार्थ वाक्याने आपड़े मां कई रिते फेर वी शक्ये एक्जाम्पल फर्स्ट शी शेइड टू मी आर यू वेल टूडे सीनू शीज रहेशे शेड टूनू आस्क्ड थाई जासे औने मी बोलनार अने सामझनार मा आपड़े फिर्फार करवाना न थी RV माा फिरफार करवानों थाई तो प्रष्णार्त वाक्या होई तिया रे Asked बाकी आपड़े अगल जोयज गेया छीए के साधो बुटकाल के साधो वर्थमान काड़ होई तिया रे डाइरेक्टमा थे इन्डाइरेक्टमा आपड़े आरवी मां सू फेरफार करिये छिये राइट अने अईया प्रश्नार्थ वाकिया छे अटले शैडिटुनू आस्क्ड मी हवे डाइरेक्ट स्पीच नू वाकिया जोईये तो आपने प्रथम सब्द जोता क्या लावी जाई के डबल्यू एच शब्द थी छे के सहाईकार क्रिया पत्थी छे वाकिया तो सहाईकार क्रिया पत्थी छे तो आपने सैयो जक्तरी के if अथवा वेदार मुकू पड़े तो आपने if मुकेसू if हवे प्रशनार्थ वाकियाने विधन वाकिया मां फेरफवामूं छे are you well today तो यू बिजो पुरुस छे, तो सांभणनार प्रमाने, तो सांभणनार मी, तो यू नू थाई जेसे, आ, आर, वर्तमानकार नू भूतकार, तो आर नू वोज, वेल, नू वेल, तुडे, तो स्थर्ड दर्शक अने समय दर्शक नू कोष्टक याद करवानू, एमा आपे चे, तुडे नू थाई जेसे, धेड डे, आने प्रश्णार्थ चिन्हनी कडि जाई, आने फूल स्टोप लागी जाल, राइट, अवे नेक्स्ट सेकेंड सेंटेंस जे, आमान सेईड तू मी, डीड यू गो तू धू डौक्टर, क्वेश्चन मार्क, राइट, प्रश्ण चनार्थ वाक्या चे त्यारे, आपड़े, अमान, आस्क्ड मी, अवे प्रथम सब्द जोता ख्यालावी जाई के सहाईकार, क्रिया पद थी पुछेलो प्रश्णा चे, एटले, इफ, पची, यू बिजो पूरुस चे, तो मीनू थाई जासे, आई, डीड नू थाई जासे हेड, डीड गो, भूतकाड चे, एनू थाई जासे, हेड गोन, टू धाई डॉक्टर, फुल स्टोप, थर्ड सेंटेंस चे, तो टीचर सेड टू मोहन, वोट आर यू डू दूइंग हीर नाउ, हवे डाइरेक्ट माथी इंडाइरेक्ट करिशू, त्यारे, तो टीचर सेड टू नू, आस्क्ड, मोहन, डबल्यू एच, शब्द थी पूछेलो प्रश्ण छे, राइट, त्यारे, मुकिसू, सैयों जक्वोट, यू, बिजो पूरुस छे, त्यारे, सांभर्णार प्रमाणे फिर्फार, तो यू नू थाई जासे, ही, आर गोइंग नू थाई जासे, वोज, सोरी, आर डूइंग नू थाई जासे, वोज डूइंग, पचीस थर्ड दर्शक, समय दर्शक, शब्द ना कोस्टक मा जोई ये, तो यूर नू, धेर, नाव नू, धेन, धेन, नेक्स्ट, फूल स्टोब लगाडी सू, तो टीचर आस्क्ड, मोहन, वोट ही वोज द दूइंग, धेर, ना, धेन, तेन, फोर्थ सेंटेंस छे, था बय, सेड़, टू, ज D. हींधि fellowship, आस्क्ड, कारणके प्रशना अर्त वाकिय चे, डाइरेक्ट, स्पीच नू वाकिय, कयु चे, प्रशना अर्त वाकिय, तो सेड़, टू, नू कर यू, आस्क्ड, था बय, आस चेलो छे, what will you prepare in lunch for me? तो will no would थाई जाई छे, you बिजो पुरुस होई, तियारे सांभणनार प्रमाणे, तो सांभणनार छे, mother, तो c आउसे, she would prepare in lunch for him, me, प्रथम पुरुस होई, तो बोलनार प्रमाणे, बिजो पुरुस होई, तो सांभणनार प्रमाणे, तो me नुथाई जासे him, फिफ्थ सेंटेंस चे, अरून सेइड टू मी, what did she want? अरूने मने कहिऊ के, what did she want? तेनी ने सुझो जोईतू हतू, अरून सेइड टूनू, asked me, अरूने मने पुछिऊ के, स्वोट, सी नुशी, त्री जो पुरुसमा कोई ज फेरफार थतो नथी, तेथी she नुशी, did want नू, had wanted, तो आरीते आपणे फेरफार करवाना थाई चे, विधान वाक्य औने प्रश्ण वाक्य ना फेरफार आपणे सरस्रीते समझिया, हवे नोंद आपली छे जोए, कि जहारे डाईलोग मां सहाईकार क्रियापत्थी प्रश्ण पुछेल होई, अने जो बोलनार तेनो जवाब yes के नोमा आपे, तेवा वाक्य मा बोलनार औने सामभणनार वचे yes मा जवाब होई, तो answer positively औने जो नोमा जवाब होई, तो answer negatively मुखवू, yes औने no पची कोई विधान वाक्य आपेल होई, तो तेने जोडवा माटे and told धेट मुखवू पड़े, स्टुडेंट्स नोंध पन तमारे याद राखवी पडशे, तोज तमें सरसरीते डाइरेक्ट माथी indirect स्पीच माँ चेंजीस करी शको, सेंटेंस माँ तमने शिखवाड़ू छू के जह थी करी ने तमें एक एक सेंटेंस बनावता शिखी जसो, तो डायलोग बनावा माँ तमें एकदम इजीली आंसर लखी शक्षो, वे एकजांपल आपेलू छे, रागी नी सेड, how are you नीराली टुडे, नीराली सेड, I am fine, what shall we do now, आरीते तमने आपेलवा होई, 2 के 3 लाइन ना डायलोग, तो तमारे यांसर लखवाना थाई, तो कई रीते लखवानो, तो आंसर तमारे आरीते लखवानो थाई छे, पेरेग्राफ मा, एक एक सेंटेंस ना अंसर लखवाना थता न थी, तमारे हम्मेसा पेरेग्राफ मा ज अंसर लखवाना थाई छे, रागी नी आस्कड नीराली, how she was that day, you, बिजो पूरुस छे एटले, सामभणार नीराली छे, एटले, she, are, वर्तमान काड़नों भूत काड़ एटले, was, today, new, that day, right, then next नीराली वाडू सेंटेंस छे, एटले, नीराली आंसर आपे छे, एटले, नीराली, आंसर रागी नी, that, कारणके, I am fine, एतो तमारे विधान वाकिय अच्छे, एटले, साहियो जग धेट, I, प्रथम पूरु एटले, बोलनार प्रमाने, तो बोलनार नीराली छे, तेथी, she, am fine, anybody, was fine, and, asked, again, asked, फरीथी पूछे जने, and, asked, WH, शब्द छे, एटले, WH, शब्द ज मुखी सु, what, V, बोलनार, V नू थाई जासे, धेई, धेई, शेल नू, वूड पन करी शको, right, वूड, डू, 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 नू, नू, धेन करेलू छे, right, आ रिते तमारे एक्जाम्पल्स आपेलू छे, ए रिते तमारे एक्जामनी अंदर, डाइलोग, सोरी, डाइरेक्ट, इन्डाइरेक्ट स्पीच पूछाई छे, तमारे आ रिते ज पेरेग्राफ मां आंसर लखवा अप आजना लेक्चर नी अंदर समझे लू, तमें बदूज सरस्रीते समझी चुकिया हसो